Ravan ने कही औरतों के बारे 8 ऐसी कड़वी बातें जो आज सच होती दिख रही हैं। दोस्तों, Ravan ने मरते मरते स्त्रियों के बारे में 8 घिनौनी बातें बताई थीं जो आज सच हो रही हैं। कड़वी है पर सच है। स्त्रियों के बारे में जो जो Ravan ने कहा है उसे आप देख सकते हैं। दोस्तों, Ravan का नाम सुनते ही लोग उसकी बुराइयों को बताने लगते हैं, लेकिन Ravan को इस ब्रह्मांड का सबसे ज्ञानी पंडित भी कहा जाता है। कहते हैं कि Ravan शिवजी का सबसे बड़ा भक्त था और कोई दिन ऐसा नहीं जाता था जिस दिन वह शिवजी की आराधना न करे। लेकिन Ravan के एक काम ने उसे हमेशा के लिए बुरा बना दिया। सीता माता का अपहरण करके उन्हें अपनी रानी बनाने का ख्वाब देखने वाला Ravan यह भूल गया था कि उसने जिस सीता का अपहरण किया है वह अयोध्या के राजा दशरथ की पुत्रवधू है, जिसका खामियाजा उसे अपना प्राण देकर चुकाना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों, एक ज्ञानी पंडित होने की वजह से Ravan ने अपने प्राण त्यागते समय बहुत सारी अच्छी बातें भी बताई थीं, जिनमें से उसने महिलाओं की 8 बुराइयों का वर्णन किया था और आज हम आपको उन्हीं बुराइयों के बारे में बताएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आपसे आग्रह है कि वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि अधूरा ज्ञान विष के समान होता है। दोस्तों, जब Ravan ने माता सीता का अपहरण किया था तब महल में वापस आते ही Ravan की पत्नी मंदोदरी ने Ravan से कहा कि सीता एक पतिव्रता स्त्री है और आपको इस तरह किसी दूसरे की पत्नी को अपहरण करके नहीं लाना चाहिए था। जिस पर Ravan ने स्त्री की 8 बुराइयों का वर्णन किया था और जो पहला बुराई Ravan के द्वारा बताई गई थी वह यह थी कि जो औरतें बहुत ही ज्यादा मतलबी होती हैं, यह अपने मतलब निकलवाने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है, चाहे उन्हें किसी को धोखा देना पड़े या फिर किसी को अपने रास्ते से हटाना ही क्यों ना पड़े। यह अपने लालच के चलते कुछ भी कर सकती हैं और किसी को भी अपने लालच में फंसा सकती है। Ravan के मुताबिक अगर किसी महिला के बातचीत में एकदम परिवर्तन आ जाए तो उससे बचकर रहना चाहिए, क्योंकि वह स्त्री आपसे कोई काम निकलवाना चाहती है। दोस्तों, दूसरा अवगुण Ravan ने यह बताया था कि स्त्रियों के अंदर एक अजीब सा डर हमेशा बना रहता है। वैसे तो स्त्रियां निडर और साहसी होती हैं, लेकिन उनमें एक डर की भावना भी होती है और स्त्रियां अपने इस भय से बचने के लिए किसी भी हद तक जा सकती हैं। दोस्तों, Ravan के अनुसार स्त्रियां बहुत ही कोमल स्वभाव की होती हैं, जिस वजह से वह कभी कभी बिना वजह ही छोटी छोटी बातों पर डर जाती है और अपने इस डर से बचने के लिए वह किसी भी हद तक जा सकती है। स्त्रियां इस भय से बचने के लिए कभी कभी वह काम करने को भी तैयार हो जाती है जो काम उन्हें कभी जीवन में नहीं करना चाहिए, और इस भय से बचने के लिए स्त्रियां कभी कभी ऐसी मुसीबत में फंस जाती हैं जहां से निकलना बहुत मुश्किल होता है और बाद में उन्हें इस गलती का पछतावा भी होता है। और इन सब की वजह से इन स्त्रियों के साथ साथ उनके सगे संबंधियों को भी इस गलती का हर्जाना भुगतना पड़ता है। दोस्तों, तीसरा अवगुण Ravan ने यह बताया था कि स्त्रियां झूठ बहुत बोलती हैं। Ravan के मुताबिक स्त्रियां झूठ बोले बगैर बिल्कुल भी नहीं रह पाती हैं।
यहां तक कि झूठ को छुपाने के लिए 100 झूठ भी बोलने पड़े तो भी स्त्रियां तैयार रहती हैं। इस बात से उन्हें कोई संकोच नहीं होता कि वह किसके सामने और किस तरह की झूठ बोल रही है। दोस्तों, इस बात को आप सबने अपनी लाइफ में भी नोटिस किया होगा कि स्त्रियां या लड़कियां बिना मतलब के ही झूठ बोलती हैं। दोस्तों, इस झूठ की वजह से कभी कभी लोगों के रिश्ते और जिंदगी दोनों बर्बाद हो जाती है। दोस्तों, Ravan ने यह बात तब कहा था जब Ravan अपनी जिंदगी के अंतिम पल जी रहा था और उसके पास लक्ष्मण जी खड़े थे। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि Ravan महाज्ञानी था, लेकिन Ravan एक राक्षसी का पुत्र भी था, जिस वजह से वह मायावी था और Ravan के 10 सिर भी थे। उसके पास मन को पढ़ने की असीम शक्तियां थीं और इन सब के बावजूद भी वह स्त्रियों के मन को नहीं पढ़ सका। इसीलिए Ravan ने स्त्रियों से संबंधित पांचवा अवगुण यह बताया था कि स्त्रियां मन से बहुत चंचल होती हैं। Ravan के मुताबिक स्त्रियों के मन में क्या चल रहा है, इस बात को जान पाना किसी भी मनुष्य के बस की बात नहीं है। स्त्रियों के मन में जो चल रहा होता है उसे वह कभी किसी को नहीं बताती और जब उनसे पूछा जाता है तो वह उस बात को इस तरह से घुमा देती है कि उसे समझ पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। Ravan के मुताबिक स्त्रियों के स्वभाव में माया की झलक होती है और वे अपने चंचल स्वभाव से स्त्रियां केवल आंखों आंखों में किसी का भी मन मोह सकती हैं और उन्हें अपने हिसाब से कठपुतली की तरह नचा सकती है। Ravan ने इस बात का वर्णन अपने शास्त्र Ravan संहिता में भी किया है और इस बात को बखूबी बताया है कि स्त्रियों के सारे अवगुणों में सबसे खराब अवगुण यही है। दोस्तों, स्त्री की चंचलता से हर मनुष्य को बचना चाहिए, क्योंकि इस चंचलता के चक्कर में कई महाबली पुरुषों ने अपनी जिंदगी बर्बाद कर दी है। लेकिन इसके बाद भी स्त्रियों की यह आदत नहीं जाती है। इसलिए स्त्रियों की इस चंचलता से जितना हो सके दूर रहना चाहिए। दोस्तों, छठवां अवगुण Ravan ने यह बताया था कि स्त्रियों के पेट में कोई भी बात नहीं पच सकती है। अगर आप पुरुष हैं तो इस बात को बखूबी समझते होंगे और स्त्रियां इस बात को अच्छे से जानती होगी कि वह किसी भी बात को अपने पेट में ज्यादा समय तक नहीं पचा सकती है। Ravan ने यह बात अपने प्राण त्यागने से पहले बताई थी कि स्त्रियां कभी भी किसी की बात को अपने तक ही सीमित नहीं रख सकती हैं। तो चाहे आप स्त्री के कितने भी अच्छे सगे संबंधी या फिर रिश्तेदार क्यों ना हो, वह आपका भांडा कभी न कभी फोड़ देंगी और आपके गुप्त राज्य को आग की तरह दुनिया में तेजी से फैला देंगी। इसलिए स्त्रियों को कभी भी राज्य की बातें नहीं बतानी चाहिए। लेकिन इतना समझाने के बाद भी अगर आप ऐसा करते हैं तो मान लीजिए कि आप अपने आप को मुसीबत में डाल रहे हैं। आप खुद अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार रहे हैं और कभी ना कभी आपका राज्य दुनिया में खुल जाएगा और फिर आपका काम तमाम हो जाएगा। दोस्तों, सातवां अवगुण Ravan के द्वारा यह बताया गया था कि स्त्रियों में बुद्धि नहीं होती है, वह किसी भी चीज को अपना दिमाग लगाकर कभी नहीं सोचती, बल्कि वह किसी भी सुनी सुनाई बात को मान लेती है। ऐसा Ravan ने इसलिए कहा था क्योंकि Ravan की पत्नी मंदोदरी ने Ravan की कोई भी बात कभी नहीं मानी थी। वह Ravan के हर बात के खिलाफ रहती थी और यही कारण है कि स्त्रियां किसी भी स्त्री या पुरुष के बहकावे में बहुत आसानी से आ जाती हैं और बिना कुछ सुने या देखे किसी भी चीज पर विश्वास कर लेती है और फिर कुछ ऐसा काम कर डालती है जिसकी वजह से ही वह परेशानी में आ जाती है और साथ साथ उनके परिवार वाले भी दिक्कत और परेशानी में आ जाते हैं और फिर इन सब के चलते वह अपने घर का विनाश कर लेती है और फिर बाद में उस चीज का पछतावा करती है। Ravan का कहना था कि इसी अवगुण की वजह से स्त्रियां किसी भी फैसले को लेने में बहुत अच्छा महसूस करती हैं, इसलिए Ravan ने कहा था कि औरतें विवेकशील नहीं होती। अब बात करते हैं स्त्रियों के आठवें और आखिरी अवगुण की। Ravan के मुताबिक स्त्रियों में अस्वच्छ जैसे गुण होते हैं, यानी कि स्त्रियां अशुद्ध होती हैं। जी हां दोस्तों, स्त्रियां कितनी भी अपने आप को सोने, चांदी, हीरे के आभूषणों से सजा लें, लेकिन इन सब के बावजूद भी स्त्रियां पुरुषों से अशुद्ध होती हैं। Ravan के मुताबिक महिलाएं पुरुषों की तुलना में साफ सफाई का काफी कम ध्यान रखती हैं, जिसकी वजह से Ravan ने यह बात कही थी। दोस्तों, वैसे तो स्त्रियों में कई अच्छाइयां भी होती हैं, लेकिन यह कुछ 8 अवगुण है जिनके बारे में Ravan ने बताया था और इन्हें सुनकर आप बखूबी जान सकते हैं कि स्त्रियों के अंदर क्या क्या अवगुण होते हैं और क्या नहीं। दोस्तों, Ravan ने जितने भी अवगुण के बारे में बताया है, आपके हिसाब से आज के समय में कितना सही है, ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, हम यहाँ पर किसी भी तरह से महिलाओं का अपमान नहीं कर रहे हैं और ना ही हमारा कोई ऐसा उद्देश्य है, बल्कि हमारा उद्देश्य है संस्कृत में वर्णित पुराने धर्मशास्त्रों के गुप्त बातों को आप तक सरल और सहज हिंदी भाषा में पहुंचाकर आप सभी के ज्ञान को बढ़ाना, ताकि आपको इस संबंध में किसी भी तरह की परेशानी ना उठाना पड़े और आपका जीवन सुरक्षित और सुखमय हो।